अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ Aaloo ke chatpate kabab बनाने की रेसिपी। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। इस रेसिपी को बनाने में जो हमें पाउडर की ज़रूरत होगी, जो मसाले का पाउडर रहेगा उसको बना लेते हैं। इसके लिए तीन चम्मच धनिया, तीन चम्मच ज़ीरा, तीन चम्मच सौंफ और एक चम्मच काली मिर्च को तवे पे ड्राई रोस्ट कर लेंगे, मतलब बग़ैर तेल का सिर्फ ऐसे ही भून लेंगे उसको। बहुत ज़्यादा देर तक का उसे नहीं भूनना है, बस खुशबू आ जाए और रंग जो है वो बहुत ज़्यादा उसका काला ना पड़े तब तक का उसे भून लेना है। और फिर उसे ठंडा करके मिक्सर के जार में उसका एकदम फाइन पाउडर बना लेना है। तो देखिए पाउडर तैयार हो चुका है। एक कढ़ाई में दो से तीन चम्मच तेल गरम करेंगे, फिर उसमें एक हरी मिर्ची को एकदम बारीक काट के डाल देंगे। फिर उसमें एक चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट डालेंगे और उसे अच्छे से तेल के अंदर फ्राई कर लेंगे। तकरीबन एक मिनट तक का इसको हमें फ्राई करना है। फिर उसके बाद उसमें एक चम्मच हल्दी का पाउडर डालेंगे, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्ची का पाउडर डालेंगे और एक चम्मच गरम मसाले का पाउडर डालेंगे। और फिर उसके बाद उसमें दो चम्मच हम वो मसाला डालेंगे जो इससे पहले हमने पीस के रखा हुआ था। उसमें से पूरा हमको यूज़ नहीं करना है, सिर्फ दो चम्मच का ही इस्तेमाल करेंगे। और फिर सारे मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फिर उसके बाद इसमें हम आलू डालेंगे। यहाँ पर मैं एक किलो उबले हुए आलू डाल रही हूँ। आलू को उबालने के बाद उसे ठंडा करके उसको कद्दूकश कर लेंगे, मतलब ग्रेट कर लेंगे, या अगर आप चाहें तो उसे बस नॉर्मली जैसा Aaloo ka bharta बनाने के लिए उसे फोड़ते हैं वैसे भी आलू को फोड़ सकते हैं और उसमें डाल देंगे। और फिर नमक जो है हम हमारी ज़रूरत के मुताबिक इसमें डालेंगे और इसे पाँच मिनट तक का मीडियम फ्लेम पे आलू को अच्छी तरह से सारे मसालों के साथ भून लेंगे। और जब उसे भून लेंगे उसके बाद उसे ठंडा करके पूरे मिक्सचर को हम ऐसे kabab के शेप में उसको बना लेंगे। और फिर दो से तीन अंडे लेंगे और उसको अच्छे से अंडे को फेंट लेंगे। और फिर फेंटने के बाद kabab को उसमें डुबा कर हम उसको तलते जाएंगे। तेल गरम रखेंगे और इसे हम शैलो फ्राई कर लेंगे। और जब kabab की एक साइड अच्छे से पक जाए तो उसे पलट देंगे और फिर दोनों तरफ से उसे अच्छे से पका लेंगे। इसे अच्छा गोल्डन कलर आने तक का हमें तलना है। जब ये अच्छा गोल्डन कलर का हो जाएगा तब हम इसे फ्राई पैन से उतार देंगे। मैंने निकाल लिया है kabab को एक प्लेट पे। इस तरह से हम सारे kabab को तल लेंगे अंडे में डुबाकर। देखिए kabab तैयार हो गए हैं। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई है तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए। अगली वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।